गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं Rashmi, welcome to the channel. और आज है 12 मार्च, तो चलिए देखते हैं 12 मार्च के इम्पोर्टेंट Daily Current Affairs. सबसे पहले वीडियो में होगा क्वेश्चन ऑफ द डे, फिर 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और वीडियो के अंत में होगा question of the day. Question of the day revision series है तो बहुत हेल्पफुल है। कल का क्वेश्चन ऑफ द डे था Garud Shakti is a military exercise between India and. Garud Shakti एक मिलिट्री एक्सरसाइज है इंडिया और किस कंट्री के साथ? तो इसका आंसर है इंडोनेशिया। इंडिया और इंडोनेशिया का ये मिलिट्री एक्सरसाइज है जिसका नाम है गरुड़ शक्ति। अभी हाल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हुआ है जिसका नाम है दसलिक टू, जो कि अभी हो रहा है 10 मार्च से लेके 19 मार्च तक ये कंटिन्यू है। ये एक्सरसाइज हो रहा है इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में, और ये एक्सरसाइज कहाँ हो रहा है क्वेश्चन आ सकता है, तो ये हो रहा है रानीखेत। जी हाँ, रानीखेत उत्तराखंड में ये एक्सरसाइज हो रहा है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है, तो याद रखिएगा दसलिक टू। चलिए देखते हैं आज का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और एक और बात बताना चाहूँगी, मैं यहाँ पे 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देती हूँ और ये क्वेश्चन के लिए मैं अबाउट 50 क्वेश्चंस को देखने के बाद ये 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है वो दिया जाए, क्योंकि आपका टाइम बहुत वैल्यूएबल होता है। और आप अगर 10 क्वेश्चन एक दिन में करते हो तो एक साल में अबाउट 3000, ठीक है, 3000 क्वेश्चंस आप कवर करते हो। और क्या 3000 क्वेश्चन में से 30 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में नहीं आएंगे? आ सकते हैं। और इसीलिए यहाँ पे daily current affair series start किया गया है। मेरे पहले वीडियो में मंथली करंट अफेयर सीरीज था, उसको मैंने कन्वर्ट किया डेली में, क्योंकि मुझे लगा कि डेली देना ज़्यादा बेनिफिट है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज का multiple choice question. Question number 1, from which place Prime Minister has inaugurate Amrit Mahotsav to commemorate the 75th anniversary of independence? जी हाँ, जिस तरह से हम सभी जानते हैं कि 75th एनिवर्सरी की सेलिब्रेशन होने वाली है 2022 में। 15 अगस्त 2022 को हम सेलिब्रेट करने वाले हैं 75th anniversary of our independence. और इसके लिए एक प्रोग्राम है स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है अमृत महोत्सव। आपको बताना है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर कहाँ से इस प्रोग्राम को इनोग्रेट कर दिए हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये न्यूज़। तो उन्होंने किया है इनोग्रेशन अहमदाबाद से। जी हाँ, अहमदाबाद गए हुए थे हमारे प्राइम मिनिस्टर और वहाँ पे इनोग्रेट किए हैं। और साथ में उन्होंने फ्लैग ऑफ किया है पद यात्रा को। पद यात्रा क्या है? पद यात्रा दांडी मार्च को याद करके स्टार्ट किया गया है, जो कि साबरमती आश्रम से लेकर दांडी मार्च जाया जाएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा। इसको भी फ्लैग ऑफ हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी करते हैं। ठीक है, आज़ादी का अमृत महोत्सव 15 अगस्त 2022 को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और इसके लिए ये एक्टिविटी स्टार्ट हो गई है, तो ये इम्पोर्टेंट है। ठीक है, भारत का अमृत महोत्सव के लिए लोगो कंपटीशन भी रखा गया है। अमाउंट बहुत ज़्यादा है, 1.75 लाख, ठीक है, तो लोगो बनाइए। Question number 2, who will lead the pad yatra started from Sabarmati to Dandi? कौन पद यात्रा लीड करेगा जो कि साबरमती से डांडी तक है? तो ये पद यात्रा लीड करने का चांस मिला है प्रहलाद पटेल। प्रहलाद पटेल कौन है? प्रहलाद पटेल हमारे कल्चरल एंड टूरिज्म मिनिस्टर है और ये स्टार्ट कर रहे हैं पद यात्रा साबरमती आश्रम से लेके डांडी, और ये हो रहा है अहमदाबाद में। तो ये अच्छे से याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। Question number 3, India's first transgender community desk was inaugurated in which of the following state of India? तो कहाँ पे हो रहा है इंडिया का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क? तो ये इनोग्रेट हुआ है तेलंगाना में। जी हाँ, तेलंगाना सरकार ये लाई है और इसके अंतर्गत क्या होगा कि एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क होगा जो कि पुलिस स्टेशन में होगा। क्यों होगा? ताकि ये जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के लोग हैं उनको सपोर्ट मिल पाए, उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उसको पुलिस में सुना सुनवाई हो और पुलिस स्टेशन में क्या होगा, एक पुलिस होंगे और उनके साथ एक ट्रांसजेंडर पर्सन भी होंगे ताकि इनके प्रॉब्लम को समझ पाए और इनके लिए कुछ प्रावधान लेकर आए। Question number 4, World Kidney Day 2021 is celebrated on. World Kidney Day 2021 celebrate करने वाले हैं हम लोग कब? तो ये सेलिब्रेशन होने वाला है 11 मार्च को। जी हाँ, 11 मार्च को वर्ल्ड किडनी डे है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट डे है, तो याद रखिएगा। देखिए 11 मार्च को इस साल हो रहा है, पिछले साल ये 10 मार्च को था। ऐसा क्यों? क्योंकि ये होता है second week of March on Thursday. जब भी थर्सडे होगा और सेकेंड वीक होगा तो ये सेलिब्रेशन किया जाता है, याद रखिएगा। Question number 5, Hockey India National Women Championship is inaugurated at. Hockey India National Women Championship inaugurate हुआ है और ये इनोग्रेशन कहाँ किया गया है? तो स्टार्ट हो रहा है झारखंड में। जी हाँ, झारखंड के सिमडेगा डिस्ट्रिक्ट में ये स्टार्ट किया जा रहा है, याद रखिएगा सिमडेगा डिस्ट्रिक्ट झारखंड के का ये स्टार्ट किया जा रहा है। अगर आप झारखंड पीसीएस दे रहे हो तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है सिमडेगा झारखंड। क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ मूव करते हैं। Question number 6, Herath festival is related to which state और यूटी? हेरात फेस्टिवल किससे रिलेटेड है? तो हेरात फेस्टिवल एक्चुअली रिलेटेड है जम्मू एंड कश्मीर से। कश्मीरी पंडित महाशिवरात्रि के दिन ही सेलिब्रेट करते हैं हेरात फेस्टिवल, जिसमें महाशिव की पूजा की जाती है। Question number 7, Indian Railway has launched a portal to pay payment to contract worker is. Indian Railway ने एक पोर्टल स्टार्ट किया है, किस लिए स्टार्ट किया है? ताकि कॉन्ट्रैक्ट वर्कर जो डेली वेज अर्नर है उनको पेमेंट की जाए। तो वो पोर्टल का क्या नाम है? तो उस पोर्टल का नाम है श्रमिक कल्याण पोर्टल। याद रखिएगा, Shramik Kalyan portal. Question number 8, recently Prime Minister Gbagbo died on 11th March 2021. He belongs to. कभी-कभी एग्जाम में प्राइम मिनिस्टर जिनका अभी हाल में डेथ हुआ है और काफ़ी रिनाउंड है तो उनका नाम आता है। तो अभी हाल में बयाको का डेथ हुआ है और ये बिलोंग करते हैं इवोरी कोस्ट से। इवोरी कोस्ट कहाँ है? इवोरी कोस्ट अफ्रीका में है, गल्फ ऑफ गिनिया के पास है ये इवोरी कोस्ट, तो याद रखिएगा। और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर है बयाको जिनका अभी हाल में डेथ हुआ है। क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ मूव करते हैं। Which of the following statement is correct about Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Nidhi? Pradhan Mantri Swasthya Suraksha Nidhi एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है जो कि लॉन्च किया गया है, इसलिए ये क्वेश्चन बनता है। तो बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। Non lapsable reserve fund, money contributed by Ministry of Health and Family Welfare only, it is a part of Jan Arogya scheme, none of the above. तो इसका आंसर होगा A, non lapsable reserve fund. देखिए अभी हाल में कैबिनेट ने अप्रूव किया है प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि जो कि इस बजट में लॉन्च किया गया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है, इसलिए ध्यान रखते हैं। इस स्कीम में क्या है, नॉन लैप्सेबल रिजर्व फंड, यानी जो पैसा अगर पूरे साल में बच जाता है वो लैप्स नहीं होगा इस फंड में, ठीक है, तो वो रिजर्व रहेगा अगले साल के लिए भी, तो ये इम्पॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे आंसर ए है। बी क्यों नहीं है वो देखते हैं। ऑप्शन नंबर बी पे आते हैं, money contributed by Ministry of Health and Family Welfare वाली, तो ये गलत है। एक्चुअली इस स्कीम में क्या है, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि जो प्लान है वो चलाया जाएगा Ministry of Health and Family Welfare के अंतर्गत, लेकिन जब पैसे की बात होगी तो यहाँ पे दो मिनिस्ट्री आएगी, एक आएगा हेल्थ और दूसरा आएगा एजुकेशन, यानी दोनों मिनिस्ट्री इसमें पैसा कंट्रीब्यूट कर रहा है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है, ठीक है। और तीसरा जो है it is a part of Jan Arogya scheme, तो नहीं, ये पार्ट नहीं है और इसीलिए इसका आंसर हो जाता है ए। क्वेश्चन नंबर 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। King Bhumibol World Soil Day 2020 award is given to. एक बहुत इंपॉर्टेंट अवार्ड है वर्ल्ड सॉइल डे 2020, वो किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है ICAR यानी Indian Council of Agricultural Research, उसको ये अवार्ड दिया जा रहा है। और ये अवार्ड दिया गया है थाईलैंड के द्वारा और ये अवार्ड इंडिया को मिला है। Pib में ये कवर किया गया है, तो इम्पोर्टेंट है। World soil award ceremony, King Bhumibol.
चलिए देखते हैं आज का क्वेश्चन ऑफ द डे और इसका आंसर आप जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। How many member are in national high level committee formed to organise Azadi का अमृत महोत्सव? आज़ादी का अमृत महोत्सव के लिए एक नेशनल हाई लेवल कमेटी बनाई गई है, आपको बताना है कितने मेंबर है इसमें। इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया है। Thank you.